तो गाइज आप गलत तरीके से अपने वीडियोज को अपलोड करते हो, इस कारण से आपके वीडियो पे व्यूज नहीं आते हैं। भाई वीडियोज में बहुत सारे तरीके होते हैं, टैग लगाना होता है, टाइटल लगाना होता है, थंबनेल लगाना होता है, डिस्क्रिप्शन को ऐड करना होता है, तभी आपकी वीडियोज अच्छे तरीके से रैंक करती है। और वीडियो अपलोड करने का एक नया तरीका आ चुका है। अगर आप इस तरीके से अपने वीडियोज को अपलोड करोगे ना तो आपकी भी रीच कुछ इस प्रकार से जाएगी और आपकी हर एक वीडियोज वायरल होगी। वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट किए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए यहां से मैं आपको सीधे अपने मोबाइल के स्क्रीन पर ले चलता हूं और मैं आपको फेसबुक पर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है वो मैं आपको सिखाता हूं। तो सही तरीका जानने के लिए मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। मोबाइल के स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना है, आपको अपना गूगल क्रोम ओपन करना है। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहां पर आपको सर्च बार में फेसबुक लिख के सर्च कर देना है। फेसबुक या फिर फेसबुक लॉगिन लिखकर सर्च कर दीजिएगा। जैसे ही आप इसको सर्च कीजिएगा उसके बाद आपको यहां पर थ्री डॉट पर क्लिक करके इसके डेस्कटॉप साइट को ओपन कर लेना है। ये आपका अनटिक रहेगा तो सिंपली आप इसको टिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप इसको टिक कीजिएगा तो यहां से आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। और सबसे ऊपर में यहां पर देख सकते हैं कि www.facebook.com यहां पर आपके सामने वेबसाइट आ जाएगा। तो सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा, अगर इसमें आपने ऑलरेडी पहले से लॉगिन करके रखा होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अगर इसमें आप पहली बार आ रहे हो तो यहां से आपका आईडी पासवर्ड खोजेगा, तो भाई मेरे आईडी पासवर्ड डाल के सिंपली इसको लॉगिन कर लीजिएगा। इसको लॉगिन करने के बाद आपको जिस भी चीज पर अपने वीडियोज को अपलोड करना है तो यहां से अगर आपको अपना फेसबुक के प्रोफाइल पर करना है तो सिंपली प्रोफाइल को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर यहां से आपको पेज पर करना है तो यहां से कोई भी पेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो भाई मेरे फेसबुक के प्रोफाइल पर टैग, टाइटल, थंबनेल लगाने का ऑप्शन नहीं देता है। तो चलिए मैं आपको प्रोफाइल पर सारा चीजों को डालकर दिखाता हूं और थंबनेल वगैरह सब चीज डाल के दिखाऊंगा। देखते हैं ससुरा कैसे नहीं देता है। फेसबुक बहुत चालाक हो गया, आपको बहुत घुमाता है, इतना घुमाता है, इतना कॉम्प्लिकेटेड है कि भैया इसका एल्गोरिदम आपको समझ में नहीं आएगा। तो मैं किस लिए हूं, मैं कब काम आऊंगा, मैं आपको सिखाता हूं, ठीक है। तो यहां से आने के बाद अब आपको वीडियो अपलोड करना है। तो यहां पर देख सकते हैं, यहां पर आपको वीडियो एंड फोटो का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो सिंपली वीडियो एंड फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही वीडियो एंड फोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहां से आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहां पर देखिए ऐड फोटोज एंड वीडियो का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा आपका गैलरी खुल के आ जाएगा। तो यहां से आपको जिस भी वीडियो को अपलोड करना है सिंपली उस वीडियो को सिलेक्ट करके यहां से आपको ऐड पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। जैसे ही ऐड पर क्लिक कीजिएगा तो यहां से जो आप यहां पर जो लिखिएगा, यहां पर देखिए व्हाट्स ऑन your mind बादशाह ऐसे करके लिख रहा है ना, तो यहां पर जो आप लिखिएगा ना वो आपका वीडियो का डिस्क्रिप्शन होगा, ना कि आपके वीडियो का टाइटल होगा। तो जो आपका जिस भी रिगार्डिंग वीडियो है, जो उसका कैची टाइटल है, वो आप अपने टाइटल को डिस्क्रिप्शन में पहले लिख लीजिएगा, ठीक है। जैसे मेरा वीडियो का टाइटल है Facebook par video kaise upload kare, ठीक है। तो यहां से मैं लिख देता हूं अपने वीडियोज का। और यहां पर ये जो आपका डिस्क्रिप्शन है ना, इसमें आपको पांच छह गो हैशटैग जो है आपको अपने वीडियो से रिलेटेड और जो ट्रेंडिंग हो या फिर जो आपके वीडियो से रिलेटेड हो उसको आपको लगा देना है। तो मैंने अपने वीडियो से रिलेटेड मैंने पांच छह हैशटैग लगा लिया। अब इतना काम करने के बाद अब आपको क्या करना है, जो आपने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में अपने वीडियोज का टाइटल को लिखा है, सिंपली कुछ नहीं कीजिएगा, उसको सिंपली यहां से कॉपी कर लीजिएगा। तो इसको कॉपी करने के बाद देखिए यहां पर आपको वीडियो ऑप्शन, ठीक है, यहां पर देख सकते हैं वीडियो का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, वीडियो ऑप्शन। तो सिंपली आपको वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, अब देखो बबुआ यहां से सारा खेला स्टार्ट होता है, यहां से सारा कमाल स्टार्ट होता है। अब देखिए आपका वीडियो वहां से आप डायरेक्ट पोस्ट कर देते हैं तो वो केवल डिस्क्रिप्शन के साथ चला जाता, तो भैया आपकी वीडियो वायरल कहां से होती। अब यहां से आपको अपने वीडियोज का टाइटल लिखना है, तो जो आपने डिस्क्रिप्शन में टाइटल लिखा था जिसको मैंने कॉपी करने के लिए बताया, सिंपली उसको पेस्ट कर दीजिएगा, आपका टाइटल ऐड हो गया। टाइटल लिखने के बाद देखिए यहां पर आपको टैग ऐड करने का ऑप्शन दे रहा है ना, तो आपका जो भी वीडियोज है अपने वीडियोज के रिगार्डिंग आपको टैग ऐड कर देना है। तो मेरा वीडियो है फेसबुक के रिगार्डिंग, फेसबुक लिखने के बाद यहां पर आपको सर्च का बटन देखने को मिल रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिएगा, आपका टैग ऐड हो जाएगा। Facebook video upload, जो भी आपका टैग, टैग रहे वीडियोज का, अपने वीडियोज के रिगार्डिंग जो भी आपका वीडियो रहे उस रिगार्डिंग आप टैग लिख लीजिएगा, को ऐड कर लीजिएगा। सारा चीजों को ऐड करने के बाद देखिए यहाँ पर चेंज थंबनेल का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो सिंपली चेंज थंबनेल पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप चेंज थंबनेल पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर अपलोड इमेज, भैया आपका जो गैलरी में जो आपने थंबनेल बना के रखा है यहां से आप अपलोड इमेज पर क्लिक कर सकते हैं, चूज फ्रॉम वीडियो पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए मुझे थंबनेल को अपलोड करना है, तो इस पर क्लिक करने के बाद देखिए अपलोड इमेज का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो जो भी आपने थंबनेल ऑलरेडी बनाकर रखा है सिंपली उस पर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक कीजिएगा, यहां से भैया आपका थंबनेल ऐड हो जाएगा, ठीक है। थंबनेल ऐड करने के बाद यहां से आप क्या करना है, सिंपली यहां से आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देखिए नीचे में यहां पर सेव का ऑप्शन है, तो सिंपली आपको सेविंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सही वहां पर आप सेव पर क्लिक कीजिएगा तो देख सकते हैं कि मेरे वीडियोज में थंबनेल भी लग गए हैं, मेरे वीडियोज में टाइटल भी लग गए हैं, मेरे वीडियोज में टैग भी लग गए हैं। और सिंपली यहां पर आपको पोस्ट का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो जैसे ही पोस्ट पर क्लिक करते हैं तो यहां से भैया आपका वीडियो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। यहां पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन भी आ गया है कि आपका वीडियो, यहां पर देख सकते हैं यहां पर नोटिफिकेशन भी आ गया है कि आपका वीडियो अपलोड होना स्टार्ट हो गया है। और कुछ समय बाद भैया आपका वीडियो अपलोड हो जाएगा, वो भी प्रॉपर तरीके से थंबनेल, टैग, टाइटल, डिस्क्रिप्शन हर चीजों के साथ। अगर आपका वीडियो में थोड़ा सा भी दम रहेगा तो आपका वीडियो फाड़ के व्यूज आएंगे और आपके वीडियो पहले से तो एवरेज से एकदम ज्यादा व्यूज आएंगे, क्योंकि आपने अपने वीडियोज में प्रॉपर तरीके से अपने वीडियोज का सेटअप किया है और आपका जो वीडियो का स्टार्टिंग बूस्ट होता है ना उसको आपने दे दिया है। तो जाहिर सी बात है आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आया यार वीडियो को शेयर करो यार, वीडियो को शेयर करके लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने यहां तक वीडियो देखा है आपका बहुत बहुत।